हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं हूँ Archana kitchen kanpur से। तो दोस्तों, आज मैं बनाऊँगी तड़के वाली कढ़ी। बहुत ही टेस्टी बनती है और बहुत ही हमारे यहाँ तो बच्चों को बहुत ही पसंद होती है। तो दोस्तों, ये रेसिपी आप पूरी देखिएगा, बहुत ही मज़ेदार है ये रेसिपी। तो चलिए बनाना शुरू कर देते हैं। तो यहाँ सबसे पहले मैंने बॉल ले लिया है और उसमें मैंने एक कटोरी बेसन डाला है और बेसन डाल के अब मैं डाल देती हूँ इसमें स्वाद के अनुसार नमक। यहाँ पर मैंने थोड़ी सी ली है लाल मिर्च छोटी चम्मच और थोड़ी छोटी चम्मच मैंने ली है गरम मसाला और छोटी चम्मच मैंने ली है धनिया पाउडर और यहाँ पर मैंने छोटी चम्मच ली है अजवाइन। अजवाइन को मैं हाथ से मसल के डालूँगी, इससे जो मैं पकौड़ी बनाऊँगी कढ़ी के लिए बहुत ही टेस्टी बनती हैं। तो बस अच्छे से मिक्स कर देते हैं और मिक्स करने के बाद में यहाँ पर मैं थोड़ा पानी डाल करके और इसका गाढ़ा सा पेस्ट बना लेते हैं। इसको आप जितनी ही देर फेंटेंगे उतनी ही अच्छी फूली फूली पकौड़ी बनेगी और इसे अच्छे से फेंटना है और इसे पाँच से दस मिनट के लिए छोड़ देना है। तो बस यहाँ पर अच्छे से फेंट लिया है और पाँच से दस मिनट हो गया तो बस इसे मैं छोड़ देती हूँ पाँच दस मिनट के लिए। तब तक इधर मैं रख देती हूँ कढ़ाई गैस पे और मैंने कढ़ाई हमारी अच्छी से सूख गई है, पानी इसका बिल्कुल सूख गया है। तब मैं इसमें डालूँगी रिफाइन और रिफाइन डाल के अब इसे गर्म होने देते हैं। और इधर मैंने एक एक चम्मच हल्दी ले ली है और कटोरी में डाल करके और इसे पानी का घोल बना देते हैं। तो इसे भी रख देते हैं साइड में तड़का छौंकने के लिए तैयारी करके रख देते हैं। और इधर मैं देख लेती हूँ जो हमारा बेसन था वो अच्छे से फूल चुका है और पाँच से दस मिनट हो चुके हैं। तो बस इसी फटाफट मैं बना लेती हूँ पकौड़ी। तो यहाँ पर मैं इस हाथ से मदद से आप चाहें तो पन्नी में भरकर भी बना सकते हैं, तो पर मैं यहाँ हाथ से बना रही हूँ। और तेल अच्छे से गर्म हो गया तो बस मैं डाल देती हूँ पकौड़ी और डालने के बाद मैं इन्हें अच्छे से पलटा देते हैं और ब्राउन होने तक इन्हें पका लेते हैं। तो दोस्तों, हमारी ये रेसिपी अगर आप लोगों को पसंद आ रही हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना और चैनल को सब्सक्राइब लाइक ज़रूर कर लेना। और पकौड़ी हमारी अच्छे से फ्राई हो गई है तो बस मैं निकाल लेती हूँ। निकालने के बाद में मैंने तो, तो यहाँ पर तेल था वो मैंने कम कर दिया है और बस मैंने डाल दी है चुटकी भर हींग और यहाँ पर मैंने डाल दी है मेथी और मेथी डाल के अच्छे से चटका दिया। चटकाने के बाद में जो मैंने हल्दी का घोल बनाया था वो मैं डाल देती हूँ और इसे पकने देते हैं। तब तक यहाँ पर मैं आधी कटोरी फिर से बेसन घोल लेती हूँ और घोलने के बाद मैं अच्छे से इसका घोल बना लेती हूँ जिसमें कि बढ़िया से घोल बन जाए, इसमें गांठ बिल्कुल ना पड़े। तो इसे अच्छे से घोल बना लेती हूँ। यहीं पर मैं ले लेती हूँ एक गिलास मट्ठा और मट्ठा डाल करके अच्छे से मिक्स कर देते हैं। आप चाहें तो इसमें मिक्सी में भी फेर सकते हैं, इसे बढ़िया से फिट जाएगा। तो बस यहाँ पर जो हल्दी थी वो अच्छे से पक गई है और यहीं पे मैं डाल देती हूँ बेसन का घोल और घोल डालकर अब इसमें डाल दूँगी पानी। तो यहाँ पर करीब मैं डेढ़ गिलास पानी यूज करूँगी। तो यहाँ पर मैंने डेढ़ गिलास पानी डालूँगी और यहीं पे मैं एक कटोरी फिर से मट्ठा ले लेती हूँ और पानी मट्ठा मैंने मिक्स करके डाला हुआ है। तो यहाँ पर मैंने डेढ़ गिलास पानी डालूँगी। तो यहाँ पर एक गिलास मैं और डाल देती हूँ पानी।
तो यहाँ पर बढ़िया से चलाते रहना है दोस्तों, इसे छोड़ना नहीं है कि जिसमें कि हमारा जो मट्ठा है वो फटे ना, और इसे इसी तरीके से बिल्कुल चलाते ही रहना है जिसमें कि जब तक उबाल ना आ जाए हमारी। तो यहाँ पर मैं चलाती रही हूँ, आप देख सकते हैं हमारी जो कढ़ी है वो बिल्कुल एकदम फटी नहीं है और ये बढ़िया से मैं चलाती रहूँगी तो इसमें बढ़िया से उबाल आ चुकी है। तो बस यहाँ पर इसे अच्छे से फिर से मैं चला लेती हूँ और चलाने के बाद में अब मैं इसमें डाल लेती हूँ नमक। तो यहाँ पर पहले मैंने नमक नहीं डाला था। नमक दोस्तों जब भी डालिएगा जब इसमें उबाल आ जाए, नहीं तो आपकी जो कढ़ी है वो फट जाएगी मट्ठा की वजह से। तो बस यहाँ पर उबाल आ चुकी थी तो बस मैंने डाल दिया स्वाद के अनुसार नमक और नमक डालकर इसे पकने छोड़ देते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों कढ़ी को जितना ही आप पकाएँगे उतनी ही अच्छी टेस्टी बनेगी। तो यहाँ पर अच्छे से उबाल इसमें आ चुकी थी तो बस यहीं पर मैं डाल देती हूँ जो मैंने पकौड़ी बना करके रखी थी। और रखने के बाद में अब मैं इसे धीमी आंच में कम से कम आधे घंटे की पकेगी 20 से 30 मिनट इसे पकाऊँगी, जिसमें कि इसमें अच्छी सी सौंधी सौंधी सी खुशबू आने लगे। तो दोस्तों आप देख सकते हैं जो हमारी कढ़ी है वो बन करके रेडी हो गई है। तो इसे गैस को कर देते हैं बंद और इसमें बढ़िया सा लगाते हैं हरी मिर्च और लहसुन का तड़का। तो यहाँ पर तड़का पैन ले लिया है और तेल अच्छे से गर्म हो गया है। तो बस यहाँ पर मैंने डाला है आधी चम्मच जीरा। जीरा डालने के बाद में बस मैं डाल देती हूँ लहसुन। तो लहसुन यहाँ पर मैंने कूच के डाला है। अगर आपको पसंद हो तो डालिएगा, नहीं तो नहीं डालिएगा। तो दोस्तों बस यहाँ पर मैंने कूच के डाला है लहसुन और लहसुन के बाद में मैंने तीन से चार हरी मिर्च थी, वो भी मैंने कूच के डाली है। और यहीं पर मैं दो लाल मिर्च तोड़ करके डाल देती हूँ और बढ़िया से इन्हें तड़का को पका लेते हैं। तो दोस्तों इसमें बहुत ही अच्छा, अगर आप चाहें तो लाल मिर्च भी डाल सकते हैं पिसी वाली। तो मैंने पिसी नहीं डाली क्योंकि लाल मिर्च ज़्यादा डालने से नुकसान भी करती है। तो दोस्तों बस यहाँ पर हरी बढ़िया तड़का लगा दिया है और ये हमारी जो कढ़ी है वो बन करके तैयार हो चुकी है। तो इसे बस अच्छे से मिक्स कर देते हैं और मिक्स करने के बाद में फटाफट चलते हैं, इसको सर्व करते हैं। आप चावल के साथ या पूड़ी के साथ खाइएगा, कढ़ी बहुत ही अच्छी लगती है। तो दोस्तों हमारी रेसिपी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। चैनल को सब्सक्राइब लाइक जरूर करना। Bye bye.